प्यारे विद्यार्थियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल EXAM SIR में। दोस्तों, कुछ दिनों से आपने एक अजीबोगरीब डिमांड रख दी थी कि सर कोई ऐसी वीडियो बनाइए ना जिसमें पूरे के पूरे इतिहास को कवर कर लिया जाए। ये डिमांड आपकी बहुत ही मुश्किल थी। पिछले दो दिनों से मैं इसी जद्दोजहद में लगा हुआ था कि कैसे मैं ट्रिक के माध्यम से पूरे इतिहास को कवर कर सकूं। तो आखिरकार मैंने आपके लिए आपके प्रयोजन को ध्यान में रखते हुए वो ट्रिक बनाई है जिसमें इतिहास के महत्वपूर्ण टॉपिक को कवर किया गया है। लगभग 90% इतिहास को हमने इसमें कवर करने की कोशिश की है, लेकिन इतिहास अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है तो कुछ चीजें ऐसा रहेंगी जो इसमें छूट जाएंगी, लेकिन फिर भी ज्यादातर हिस्सों को आप इस वीडियो में चंद मिनटों के अंदर कवर कर लेंगे। और दोस्तों, मैं एक और आपसे पूछना चाहूंगा कि जो भी हम करेंगे, जितने भी वंश आज हम ट्रिक के माध्यम से करेंगे, अगर आप उसके बारे में डिटेल में करना चाहते हैं तो हर रोज इसी समय आपको एक वंश के ऊपर डिटेल में लेक्चर दिया जाएगा, ताकि पूरी हिस्ट्री आपको बिल्कुल ढंग से याद हो जाए। अगर आप चाहते हैं कि ऐसा दिया जाए तो कृपया करके आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। तो हम शुरुआत करते हैं आज की आपके लिए जबरदस्त ट्रिक जिसमें पूरे के पूरे इतिहास को कवर किया गया है। तो वो ट्रिक है क्या? वो ट्रिक है सिंधु रिवर के उत्तर हाथ में शिशुनंद मोसी के साथ गुप्त वार्ता कर पुष्प गिरा चल दिया मुगल अंग्रेजों के साथ। क्या हुआ सिंधु नदी के उत्तर हाथ में? क्या हुआ सिंधु नदी के उत्तर हाथ में? सिंधु नदी के उत्तर हाथ में शिशुनंद मोसी के साथ, किसके साथ? मोसी के साथ गुप्त वार्ता कर, कोई गुप्त वार्ता की उसने मोसी के साथ, और गुप्त वार्ता में पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं, उसने कहा मोसी ने कि पुष्प गिरा दे, तो पुष्प गिरा चल दिया मुगल अंग्रेजों के साथ। तो हमारी ट्रिक है सिंधु नदी के उत्तर हाथ में, सिंधु रिवर के उत्तर हाथ में शिशुनंद मोसी के साथ गुप्त वार्ता कर पुष्प गिरा चल दिया मुगल अंग्रेजों के साथ। ये पूरी, ये ट्रिक आपके पूरे इतिहास को कवर करेगी। देखिए कैसे करती है। तो हम शुरुआत करते हैं आज की जबरदस्त ट्रिक के साथ में। आज जुड़िए मेरे साथ में। तो हम पहला सिंधु, सिंधु से सिंधु घाटी सभ्यता, हालांकि हमारी इसके ऊपर बहुत अच्छी वीडियो बन चुकी है, आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता 2500 से 1750 ईसा पूर्व इसका जो काल है वो माना गया है। ईसा पूर्व से आप समझ गए होंगे कि जैसे अब 2019 चल रहा है तो 2019 प्लस 2500 यानी 2019 से भी 2500 साल पहले, यानी कि पहली शताब्दी से भी 2500 साल पहले सिंधु घाटी की सभ्यता का काल माना गया है। उसके बाद सिंधु रिवर, रिवर से ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल की बात करें तो 1500 से 1000 ईसा पूर्व इसका काल माना गया है।
सिंधु रिवर के उत्तर, उत्तर से उत्तर वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल का जो टाइम पीरियड है वो 1000 से 600 ईसा पूर्व तक माना गया है। तो प्यारे विद्यार्थियों आगे बढ़ते हैं। हाथ, हाथ से हर्यक वंश, हर्यक वंश का जो काल है वो 545 से 412 ईसा पूर्व तक माना गया है। अब मैं आपको संस्थापक भी करवाता जाऊंगा। हर्यक वंश का संस्थापक था बिंबिसार। बिंबिसार, हम कंफ्यूज रहते हैं, जैसे एक बिंदुसार है और ये बिंबिसार है। जो बिंदुसार था वो चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था, वो मौर्य वंश की बात है। यहाँ पर हम हर्यक वंश की बात कर रहे हैं। इसका संस्थाप-, संस्थापक था बिंबिसार। हरि हाथ के बाद शिशु, शिशु से हमारी ट्रिक बन गई शिशु नाग वंश, 412 से 345 ईसा पूर्व, और इसका संस्थापक था शिशु नाग। शिशु नंद, नंद से नंद वंश, नंद वंश जो था वो 344 से 323 ईसा पूर्व था और इसका संस्थापक था महापद्म नंद। तो हमारी ट्रिक क्या थी देखिए दोबारा से, सिंधु नदी के उत्तर हाथ में शिशु नंद, सिंधु से सिंधु घाटी, रिवर से ऋग्वैदिक काल, उत्तर से उत्तर वैदिक काल, हाथ से हर्यक वंश, शिशु से शिशु नाग वंश और नंद से नंद वंश। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नंद वंश का संस्थापक था महापद्म नंद। उसके बाद मोसी, मोसे मौर्य वंश 323 से दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व और इसका संस्थापक था चंद्रगुप्त मौर्य। मैं आपको वीडियो के माध्यम से करवा चुका हूं कि नंद वंश के अंतिम शासक घनानंद को गद्दी से अपदस्थ कर हटा करके चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की नींव रखी थी। तो मोसी, सी से शुंग वंश, शुंग वंश की नींव पुष्यमित्र, पुष्यमित्र शुंग ने रखी थी एक सौ पिचासी ईसा पूर्व से तिहत्तर ईसा पूर्व की बात है ये। तो हमारी ट्रिक पे दोबारा चलते हैं। सिंधु नदी, सिंधु रिवर के उत्तर हाथ में शिशु नंद मोसी के साथ, तो के से हमारा बना कण्व वंश तिहत्तर ईसा पूर्व से अट्ठाईस ईसा पूर्व तक, और इसका संस्थापक था वासुदेव। सात से सात वाहन वंश, तो मोसी के साथ हम बात कर रहे थे, सात से सात वाहन वंश साठ से दो सौ चालीस ईस्वी। अब यहां पर टाइम पीरियड ईसा पूर्व से चेंज होकर के ईस्वी में आ गया है, यानी कि अब ईसा के बाद की शताब्दी अब आपकी शुरू हो चुकी है और इसका संस्थापक था सिमुक। उसके बाद गुप्त वार्ता की मैं बात कर रहा था, गुप्त वंश 240 से 550 ईस्वी तक और इसके संस्थापक थे श्री गुप्त। और उसी समय एक और दक्षिण भारत में वंश चल रहा था, वाकाटक वंश, क्योंकि ये मगध की बात है गुप्त वंश, और उधर जो चल रहा था वो हमारा वाकाटक वंश चल रहा था 300 से 600 ईस्वी में, और इसके संस्थापक थे विंध्य शक्ति। तो गुप्त वार्ता कर पुष्प गिरा, तो पुष्प से पुष्यभूति वंश 606 से 646 ईस्वी तक, और इसके संस्थापक थे हर्षवर्धन।
गिरा, गिरा से गुर्जर प्रतिहार वंश 730 से 1018 ईस्वी तक, और गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक थे नागभट्ट प्रथम। गिरा चला, हम दोबारा से चलते हैं ट्रिक के ऊपर। सिंधु रिवर के उत्तर हाथ में शिशुनंद मौसी के साथ गुप्त वार्ता कर पुष्प गिरा चल दिया मुगल अंग्रेजों के साथ। तो चल से हम स्टार्ट करते हैं, दोबारा आ जाइए वहां पर। चल से चोल वंश 900 से 1200 ईस्वी तक, और इसके संस्थापक थे विजयालय। चल दिया, दिया से दिल्ली सल्तनत 1206 से 1526 ईस्वी तक। दिल्ली सल्तनत के ऊपर भी पूरी की पूरी वीडियो ट्रिक के माध्यम से मैं आपको करवा चुका हूं, जरूर देखिएगा अगर आपने नहीं देखी, क्योंकि पूरी की पूरी दिल्ली सल्तनत आपको उस ट्रिक के माध्यम से याद हो जाएगी। तो प्यारे विद्यार्थियों, दिल्ली सल्तनत की स्थापना की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 से 1526 तक। और मैंने आपको बताया था 1526 ईस्वी में क्या हुआ, इब्राहिम लोदी का युद्ध हुआ बाबर के साथ और बाबर ने उसको हरा दिया, तो वहां से शुरू हुआ मुगल वंश। तो चल दिया मुगल अंग्रेजों के पास, तो मुगल से मुगल वंश और मुगल वंश की स्थापना बाबर ने की थी। अभी मैंने बताया आपको पानीपत के प्रथम युद्ध में, वहां पर आप मुगल काल भी देख सकते हैं, हमारी बहुत ही बेहतरीन ट्रिक है उसके अंदर। उसके बाद मुगल के समय ही अंग्रेज यानी कि भारत के अंदर आ चुके थे। 1600 ईस्वी के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी। अंग्रेजों के ऊपर यानी कि जितना भी जो अंग्रेजी हुकूमत रही, अंग्रेजी शासनकाल रहा, उसके ऊपर भी आपको पूरी की पूरी वीडियो मिलेगी। लेकिन जितने भी वंश मैंने आपको करवाए हैं, अगर आप उनके बारे में डिटेल अध्ययन करना चाहते हैं तो हर वंश हम इसी समय यानी कि रात को 8 बजे सायंकालीन का जो हमारा सत्र रहता है उसके अंदर आपको वीडियो दिया करेंगे। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपको मिलनी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, अन्यथा आपको क्या चाहिए, क्योंकि अभी आपकी डिमांड ये थी कि सर हमारी पूरी हिस्ट्री एक वीडियो के माध्यम से करा दें। हालांकि ये काफी मुश्किल कार्य था, लेकिन आपके लिए सिर्फ हमने 2 दिन की मेहनत की और इस वीडियो को बनाया। अब जो, जो कुछ भी हमारा इतिहास में पेंडिंग है उसको हम कवर करने की कोशिश करेंगे। आप कमेंट बॉक्स में रिप्लाई जरूर करना। और प्यारे विद्यार्थियों, अगर आपको स्क्रीनशॉट चाहिए तो आप EXAM SIR फेसबुक ग्रुप से ले सकते हैं, और अगर पीडीएफ चाहिए तो अभी मैंने टेलीग्राम का ग्रुप बनाया है आपके लिए। टेलीग्राम पे जाइए, EXAM SIR डालिए वहां पर और आप ज्वाइन कीजिए, तो आप टेलीग्राम से आपको सारी पीडीएफ मिल जाया करेंगी। तो और मैं आपसे अंत में यही कहना चाहूंगा कि अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो तो कृपया शेयर जरूर कर दें, क्योंकि आपके शेयर से हमारा मनोबल बढ़ता है और अधिक अच्छा करने का हमारा प्रयास रहता है। तो आज आपने हमें इतनी तल्लीनता से सुना, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, जय हिंद।